दोस्तों, गौतम गंभीर के साथ खेला हो गया। जी हां, बीजेपी के 155 कैंडिडेट्स पर मीटिंग होते ही दूसरे ही दिन गौतम गंभीर का इस्तीफा और राजनीति से संन्यास लेना ये महज इत्तेफाक नहीं है। मोदी, अमित शाह और नड्डा की मीटिंग में गौतम गंभीर पर गंभीर चर्चा हुई और अंदर जिस अंदर से जो खबरें आ रही है निकल करके वो ये है कि गौतम गंभीर ने इस्तीफा नहीं दिया बल्कि उन्हें इस्तीफा देने पर मजबूर किया गया है। पूरा मामला क्या है बताएंगे आगे आपको वीडियो में, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देश नीति पर, मैं हूं आपके साथ अदिति।
देश नीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, इस समय चर्चा का विषय यही है कि सामने 2024 चुनाव है और 2024 चुनाव के तारीखों का ऐलान भी 9-10 दिनों में हो जाएगा और इस बीच 155 सीटों पर भारतीय जनता मा-, पार्टी की कोर मीटिंग हुई। कोर कमेटी की मीटिंग में यह फैसला किया गया या फैसला लिया गया कि इस बार गौतम गंभीर का कोई चांस नहीं है, यानी पहला विकेट गिर गया है। इस बार करीब करीब 90 से 80 सांसदों का टिकट जो है वो कट सकता है। चर्चा है कि इस बार चांदनी चौक से डॉक्टर हर्षवर्धन, पूर्वी दिल्ली से सांसद गौतम गंभीर, नई दिल्ली सीट से मीनाक्षी लेखी और उत्तर पश्चिम दिल्ली से हंसराज हंस का टिकट कट सकता है। यह खबर मैं आपको बता रही हूं, दो दिन पुरानी यह खबर जो है, दो दिन से लगातार ये खबरें सामने आ रही थी कि इन चार महान, आप कह सकते हैं व्यक्ति या बड़े हस्ती, सबका टिकट जो है इस बार कट जाएगा और उसमें टिकट कटेगा नहीं कटेगा अभी तक ऐलान होने से पहले ही गौतम गंभीर जो कि एक फेमस क्रिकेटर हैं, उन्होंने अपना इस्तीफा सौंप दिया। उन्होंने हाथ जोड़कर कह दिया कि बहुत हो गया है, अब मैं सिर्फ और सिर्फ अपने क्रिकेट पर और सामने जो टूर्नामेंट है उस पर फोकस करना चाहता हूं, मैं अब और राजनीति नहीं करूंगा। दरअसल इसके पीछे वजह यह है कि भारतीय जनता पार्टी ने वो जो कोर कमेटी की मीटिंग हुई 155 सीटों पर, वहीं पर तय हो गया था कि इस बार पूर्वी दिल्ली से भारतीय जनता पार्टी के सांसद गौतम गंभीर को टिकट नहीं दिया जाएगा। दिल्ली ईस्ट से भाजपा सांसद गौतम गंभीर राजनीतिक जिम्मेदारियां छोड़ना चाहते हैं, ऐसा उन्होंने सुबह-सुबह ट्वीट करके कहा है। गौतम गंभीर ने शनिवार को अपने सोशल मीडिया हैंडल पर इसकी जानकारी दी। गंभीर ने भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह को टैग भी किया। उन्होंने जेपी नड्डा से रिक्वेस्ट किया है कि, अ, जो राजनीतिक जिम्मेदारियों से उन्हें जल्द से जल्द मुक्त किया जाए, जो जिम्मेदारियां उन पर है।
गौतम गंभीर, आपको मैं बता दूं, 22 मार्च 2019 को भारतीय जनता पार्टी में शामिल होते हैं चुनाव से महज कुछ समय पहले, और भारतीय जनता पार्टी ने बाकायदा उन्हें जो पूर्वी दिल्ली है वहां से उन्हें सीट भी ऑफर किया। लेकिन ऐसा क्या हो गया कि पांच साल में ही उनका जो मोह है, राजनीति पर जो उनका मोह है वो भंग हो गया। दरअसल खबर यही है, अंदर खाने से खबर यही आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी ने इस बार गौतम गंभीर को टिकट देने से इनकार कर दिया, मना कर दिया। क्योंकि क्योंकि दोस्तों भारतीय जनता पार्टी ने एक इंटरनल सर्वे कराया था और जनता से भी सुझाव मांगा था कि कौन से सीटों पर किसे जो है जनता इस बार चुनना चाहती है, देखना चाहती है भारतीय जनता पार्टी की ओर से। वहां गौतम गंभीर को कुछ अच्छा खासा वोट नहीं मिला और ये देखा जा रहा था कि पूर्वी जो दिल्ली का सीट है, पूर्वी दिल्ली का जो सीट है, वहां से गौतम गंभीर हारते हुए नजर आ रहे थे, यानी जनता इस बार गौतम गंभीर का साथ नहीं दे रही थी। इसे मद्देनजर रखते हुए गौतम गंभीर का टिकट जो है भारतीय जनता पार्टी ने काटा है और इसी के चलते ये खबर तो बाहर आई नहीं फिलहाल, लेकिन इसी के चलते अंदर खाने से तो पता चल चुका है गौतम गंभीर को कि इस बार उन्हें टिकट नहीं दिया जा रहा है। जिन्हें 2019 में टिकट दिया गया था, जो पांच साल से सांसद है, जीते हुए वो लोकसभा के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उसके बावजूद भी उन्हें 2024 में टिकट नहीं दिया जा रहा था। ये काफी अपमानजनक है और इसे देखते हुए गौतम गंभीर ने सुबह सुबह इस्तीफा सौंप दिया। भाजपा ने उन्हें दो महीने बाद ही, मैं आपको बता दूं कि 2019 की अगर बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी ने जैसे ही वो, यानी कि गौतम गंभीर 2019 में भारतीय जनता पार्टी का दामन थामते हैं, महज दो महीने बाद ही 2019 लोकसभा चुनाव में इस दिल्ली सीट से वो उम्मीदवार बनाए जाते हैं। गौतम गंभीर ने छह लाख पचानवे हजार वोटों से आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी आतिशी को और कांग्रेस के अरविंद सिंह लल्वी को भी हराया था। गौतम गंभीर को महेश गिरी की जगह टिकट दिया गया था, लेकिन इस बार इस बार उन्हें हटाया जा रहा है। यानी भारतीय जनता पार्टी जो 80-90 सांसदों को निकाल रही है, उसमें गौतम गंभीर भी शामिल है और इसी के चलते उन्होंने इस्तीफा सौंपा, उन्होंने राजनीति से संन्यास लेने का फैसला लिया। दोस्तों, दिल्ली से चार सांसदों के टिकट काटने की अटकलें आ रही थी। पार्टी के सेंट्रल इलेक्शन कमेटी ने गुरुवार शुक्रवार में जो बैठक हुई, इन दो दिनों पर दिनों में जो बैठक हुई, उसमें यह चर्चा हो रही थी कि नॉन परफॉर्मर और सक्रिय नहीं रहने वाले सांसदों को इस बार टिकट नहीं दिया जाएगा। वहीं प्रधानमंत्री मोदी अपने 400 पार का जो नारा वो दे रहे हैं, उस पर कोई रिस्क लेना वो नहीं चाहते। दिल्ली में लोकसभा के जो सात सीटें हैं, सातों पर भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं। चर्चा है कि इस बार चांदनी चौक से हर्षवर्धन की भी टिकट कटेगा।
पूर्व दिल्ली से सांसद गौतम गंभीर ने तो खुद इस्तीफा दे दिया है या उनका टिकट कट गया है। मीनाक्षी लेखी को भी हटाया जा सकता है और उत्तर पश्चिम दिल्ली से हंसराज हंस का भी टिकट कट सकता है। वहीं मनोज तिवारी, रमेश बिधूड़ी, आप सोचिए रमेश बिधूड़ी और प्रवेश वर्मा को टिकट दिया जाएगा, उनका टिकट उन्हें देना तय है, क्योंकि जिस तरह के बयानबाजी या भाषण वो लोग देते हैं वो 2024 के लिए एकदम सेम पिच पर, जिस पिच पर भारतीय जनता पार्टी खेलना पसंद करती है, वो इन तीनों को उस पिच से हटाना नहीं चाहते। 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों की पहली लिस्ट दोस्तों बहुत जल्द जारी हो, हो जाएगा। इस लिस्ट के मुताबिक प्रधानमंत्री मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत करीब 155 लोगों के नाम शामिल हैं। माना यह जा रहा है कि पीएम मोदी को वाराणसी से, अमित शाह को गांधीनगर से, राजनाथ सिंह को लखनऊ से और धर्मेंद्र प्रधान को ओडिशा से, ओडिशा के जो संबलपुर है वहां से, ज्योतिरादित्य सिंधिया को ग्वालियर से और शिवराज सिंह चौहान को भोपाल से या विदिशा से जो है कि उन्हें टिकट मिलेगा और वो वहीं से चुनाव लड़ेंगे। लेकिन पहला विकेट दोस्तों गिर गया है। बड़े चेहरा, बड़ा नाम जो है गौतम गंभीर का इस्तीफा, जो ये दिखाता है कि गौतम गंभीर ने इस्तीफा नहीं दिया, उनको एक तरह से भारतीय जनता पार्टी ने हटाया है। पूर्वी पूर्वी जो दिल्ली है वहां से उन्हें हटाया गया, उनका टिकट काटा गया, जिसके बाद गौतम गंभीर ने खुद ही शायद इस्तीफा सौंप दिया। इस पूरे विषय को आप किस तरह से देखते हैं, कमेंट कर अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करें। बाकी आने वाले वक्त में ऐसे तमाम नाम सामने आएंगे जिसका पत्ता साफ भारतीय जनता पार्टी आला कमान करने वाले हैं। आप अपनी राय हमारे साथ शेयर करें। ऐसी तमाम खबरों के लिए देशनीति के साथ बने रहे। बहुत बहुत शुक्रिया।